Hi everyone, this is Deepika, welcome back. I hope कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। एक बार फिर से स्वागत है Study With Comfort में। आज के सेशन में हम लोग पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी के जो पॉलिटिकल आइडियाज़ हैं उसको समझने की कोशिश करेंगे। हमारे डिस्कशन का जैसे कि स्ट्रक्चर रहता है, पहले हम इंट्रोडक्शन डिस्कस करते हैं, then हम पॉलिटिकल आइडियाज़ डिस्कस करेंगे, जो भी की एलिमेंट्स हैं दीनदयाल उपाध्याय के पॉलिटिकल थॉट्स के, जैसे कि इंटीग्रल ह्यूमनिज्म, धर्म का कॉन्सेप्ट, इन सारी चीज़ों को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। राइट right, यहाँ पर हैंड रिटन नोट्स इसलिए लिए गए हैं ताकि आपको जो भी इनके आइडियाज़ हैं कॉम्प्लिकेटेड वो इजी वे में समझ में आए और साथ ही साथ आपको आंसर राइटिंग में हेल्प करें। हमारे दो एम होते हैं इस सेशन को बनाने के, जितने भी सेशन बनाते हैं। एक पहला कि कॉन्सेप्ट क्लियर हो कि हाँ पंडित दीनदयाल उपाध्याय के जो थॉट्स हैं जैसे कि इंटीग्रल ह्यूमनिज्म, उसका क्या कॉन्सेप्ट है वो समझ में आए, और साथ ही साथ आपको कुछ नोट्स मिल जाएं जिससे कि आपको आंसर राइटिंग में हेल्प मिल जाए। ये मेरा मेन एम रहता है, वही मैंने यहाँ पर रिफ्लेक्ट करने की कोशिश की है। ओके, तो uh, इस लेक्चर को मैं डिटेल में शुरू करूँ उससे पहले there is a humble request to you guys. आप में से बहुत सारे लोग हैं जो मेरे चैनल को uh, से बेनिफिट लेते हो, सेशन को देखते हो और अपने सेमेस्टर्स के एग्ज़ाम्स में हेल्प मिलती है आपको, बट आप में से बहुत सारे लोग हैं जो लाइक नहीं करते, शेयर नहीं करते, एंड सब मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो प्लीज़ गाइज़ एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और सेशन अगर पसंद आता है तो लाइक किया करें, कमेंट करेंगे, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है, सपोर्ट मिलता है ग्रो करने के लिए। ओके, तो अल्टीमेटली मतलब अगर कोई एफर्ट कर रहा है तो अगर उसे उसे भी तो ग्रो करना करेगा वो, तभी तो उसे भी थोड़ा मोटिवेशन मिलेगा ना। तो प्लीज़ do it guys. तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय में इंट्रोडक्शन में आप लिख सकते हो जैसे कि 1916 में उनका जन्म हुआ था एंड जो मथुरा डिस्ट्रिक्ट है उसके एक टाउन पे इनका जन्म होता है। इंडियन पॉलिटिशियन एंड थिंकर हैं, वो भी राइट विंग के, हिंदुत्व आइडियोलॉजी है इसको सपोर्ट करते हैं। और इंटीग्रल ह्यूमनिज्म का जो कॉन्सेप्ट है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है पंडित दीनदयाल उपाध्याय का, इसको ड्राफ्ट किया इन्होंने और ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर रहा इनके पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज़ में। भारतीय जनसंघ की अगर इनकी जर्नी देखें तो 1951 में जब श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने इसे बनाया था, फाउंड किया था, तब दीनदयाल उपाध्याय को इसका फर्स्ट जनरल सेक्रेटरी बनाया गया था यूपी ब्रांच का, और इसके बाद वो next all India general secretary बने इस ऑर्गेनाइजेशन के, और इनका ह्यूज कंट्रीब्यूशन रहा है इस ऑर्गेनाइजेशन को लेकर, इसकी आइडियोलॉजी को फ्रेम करने में, पॉपुलर बनाने में। तो ये इंट्रोडक्शन लिख सकते हैं। पॉलिटिकल आइडियाज़ में की एलिमेंट्स अगर हम देखें तो सबसे इम्पॉर्टेंट है आपका इंटीग्रल ह्यूमनिज्म। तो आइए हम समझते हैं कि ये कॉन्सेप्ट क्या है इंटीग्रल ह्यूमनिज्म का। इंटीग्रल ह्यूमनिज्म मतलब प्रिंसिपल ऑफ वननेस, जो यूनिफाइंग प्रिंसिपल ऑफ वननेस है, अब ये इंटीग्रल का बेसिक मतलब आपने बुद्धा का मिडिल पाथ का कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा। ओके, मतलब जहाँ पर एक्सट्रीम जो होते हैं उन्हें अवॉइड किया जाता है, मिडिल पाथ में चलना, किसी भी चीज़ की अति जिसे कहते हैं या एक्सट्रीम क्या है वो आ, उसे अवॉइड करना चाहिए। तो ये तरी जो इंटीग्रल ह्यूमनिज्म की फ़िलॉसफी है दीनदयाल उपाध्याय की, वो निगेट करती है कहीं ना कहीं extreme prospect of the capitalism as well as Marxism. आपको पता है कि इंडिया एक कॉलोनी थी, ब्रिटिश कॉलोनी थी, और कैपिटलिज्म को वहाँ पर एक तरीके से प्रमोट किया जा रहा था, कैपिटलिस्ट आइडियोलॉजी को उस टाइम पे, क्योंकि एक कॉलोनी थी। दूसरी तरफ मार्क्सिस्ट आइडियोलॉजी थी जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर हो रही थी। ओके, तो दोनों ही दीनदयाल उपाध्याय के अकॉर्डिंग क्या है, एक्सट्रीम प्रॉस्पेक्ट है। तो दीनदयाल उपाध्याय का मानना ये था कि हमें मिडिल पाथ को यहाँ पर अडॉप्ट करना होगा, इन दोनों एक्सट्रीम में नहीं जाना होगा। अभी मैं इसे डिटेल में आपको आगे चलती हूँ, समझाने की कोशिश करती हूँ। तो मिडिल पाथ का मतलब ये है कि अकॉर्डिंग टू दीनदयाल उपाध्याय धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष ये तीनों ही इम्पॉर्टेंट है एक ह्यूमन बीइंग के ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए। तो आ, जैसे कि आप दीनदयाल उपाध्याय की थॉट्स में देखोगे कि उन्होंने जो वेस्टर्न आइडियोलॉजीज़ हैं उसको क्रिटिसाइज़ करते हैं। जैसे इंडिया भी एक ब्रिटिश कॉलोनी था और इंडियन कॉलोनी में जिस तरीके की चीज़ों को प्रमोट किया जा रहा था उसमें दीनदयाल उपाध्याय ने उन चीज़ों को क्रिटिसाइज़ किया है। ओके, तो यहाँ पर दीनदयाल उपाध्याय ने कहा कि जो वेस्टर्न आइडियोलॉजीज़ हैं वो मटीरियलिज्म में बेस्ड हैं और ये एक तरीके से इकोनॉमिक टर्म में डेवलपमेंट को बढ़ावा देती है। जबकि दीनदयाल उपाध्याय क्या कहते हैं कि हमें ओवरऑल डेवलपमेंट पे ध्यान देना है, हमें ओवरऑल ह्यूमन बीइंग का जो ओवरऑल वेलबींग है, सिर्फ इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव नहीं देखना है, वो तो एक्सट्रीम हो गया। हमें क्या करना है, हमें उसका मोरल, एथिकल, स्पिरिचुअल, इन सारी चीज़ों को भी इक्वली इम्पोर्टेंस देनी है। तभी दीनदयाल उपाध्याय कहते हैं कि जो धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष है, these all four elements are important in Indian thought. Okay, और अगर आपको सोशल इक्विलिब्रियम अचीव करना है, एक बैलेंस अचीव करना है ह्यूमन लाइफ में साथ ही साथ सोसाइटी में, तो हमें क्या करना होगा, ह्यूमन बीइंग की सारी जो एस्पेक्ट है उस पर ध्यान देना होगा। इसीलिए इनका एक स्टेटमेंट बहुत ज़्यादा पॉपुलर है जो इसी से रिलेटेड है कि economic without ethics and political discourse without morality are creating crisis in the society. तो सोसाइटी में जो क्राइसिस हो रहा है, क्योंकि जो वेस्टर्न आइडियोलॉजी है जो इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव को बढ़ावा देती है, लेकिन उसमें एथिक्स नहीं है।
उसी तरीके से पॉलिटिकल डिस्कोर्स में या पॉलिटिक्स में अगर मोरालिटी नहीं है तो ये दोनों ही चीज़ें सोसाइटी में क्राइसिस क्रिएट करती हैं। और हमें क्या करना होगा, ये जो गैप है या जो जो ये जो लैक कर रही हैं चीज़ें, इस पर ही ध्यान देना होगा। ओके, तो समाज में एक हार्मनी इस्टेब्लिश करना है, एक सोशल इक्विलिब्रियम इस्टेब्लिश करना है। और इसी को ध्यान में रखते हुए दीनदयाल उपाध्याय कहते हैं कि हमें जो इकोनॉमिक थ्योरी या पॉलिसी प्रोपाउंड की जाती है उसको ध्यान में रखना चाहिए कि वो किस कंटेक्स्ट में हो, कन, जो context of specialism, local tradition and nature and temperament of the people. ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर हमें सोशल क्राइसिस को अवॉइड करना है, सोशल इक्विलिब्रियम या हार्मनी इस्टेब्लिश करनी है सोसाइटी में, तो जो भी इकोनॉमिक थ्योरी या पॉलिसी प्रोपाउंड की जाए उसमें ये ध्यान दिया जाए कि वो किस कॉन्टेक्स्ट में हो, specialism, local tradition, nature and temperament of the people. सीधा सा इसका मतलब ये है कि जो वेस्टर्न आइडियल आइडियोलॉजीज एंड कॉन्सेप्ट थे या इकोनॉमिक थ्योरीज या पॉलिसी थी, वेस्टर्न जो जितनी भी आइडियोलॉजीज थी, उसको इंडिया में एज इट इज़ नहीं अप्लाई करना चाहिए। इंडिया में हमें इंडिया का जो भी लोकल कल्चर ट्रेडिशन है, इंडियंस पीपल का जो नेचर एंड टेम्परामेंट है, जो स्पेशल वैल्यूज़ हैं, उसको ध्यान में रख के हमें special economic theories and policies को प्रपाउंड करना चाहिए। गेटिंग इट? तो इंटीग्रल जो इंटीग्रल ह्यूमनिज्म है, basically this is the critical of individualism as well as communism as a social system. तो इंडिविजुअलिज्म जो कैपिटलिस्ट सिस्टम या कैपिटलिज्म में ज़्यादा पॉपुलर है, ओके। दूसरा कम्युनिज्म जो आपकी मार्क्सिस्ट आइडियोलॉजी में आपको मिलेगा, दोनों को ही एक्सट्रीम बताया गया है दीनदयाल उपाध्याय के अकॉर्डिंग। तो जो इंटीग्रल ह्यूमनिज्म की फिलॉसफी है, इन दोनों ही एक्सट्रीम पॉलिटिकल फिलॉसफी या सिस्टम को क्रिटिसाइज़ करती है और ये सपोर्ट करते हैं एक सोशल इक्विलिब्रियम को, सोशल हार्मनी को in the society. Okay. Further जो दीनदयाल उपाध्याय हैं वो इंटीग्रल ह्यूमनिज्म जिसमें वो हार्मनी की बात करते हैं, नेचर के साथ हार्मनी, तो वहाँ पर आ, कहते हैं कि जो सोसाइटी है ये एक नेचुरल लिविंग ऑर्गेनिज्म है, okay, with definitive national soul. अब इसका क्या मतलब है कि सोसाइटी एक नेचुरल लिविंग ऑर्गेनिज्म कैसे है, तो इसको एक्सप्लेन करने के लिए दीनदयाल उपाध्याय कहते हैं कि जो सोसाइटी है this is the part of the entire humanity, और जो ह्यूमैनिटी है in turn it is the part of nature, और जो नेचर है this is the part of God. तो गॉड हमारा क्या है, अल्टीमेट ट्रूथ है। तो ओवरऑल अल्टीमेटली हम जाकर जो सोसाइटी है, इंडिविजुअल है, वो कहाँ से कनेक्ट हो जाता है, जाके गॉड से, अल्टीमेट ट्रूथ से।
तो इस तरीके से जो हम सभी हैं वो अल्टीमेट के साथ में जो गॉड है, अल्टीमेट ट्रूथ है, उसके साथ यूनाइटेड हो गए। और हमारी जो सोसाइटी है वो नेचुरल लिविंग ऑर्गेनिज्म है। तो ह्यूमन बींग्स क्या है, सोसाइटी के इंटीग्रल पार्ट है, और जो सोसाइटी है वो इंटायर ह्यूमैनिटी का पार्ट है, और जो ह्यूमैनिटी है वो नेचर का पार्ट है, और जो नेचर है वो गॉड का पार्ट है। This is the cycle, this is the chain. और हमें इन्हीं सभी के बीच में क्या इस्टेब्लिश करना है, हार्मनी, इक्विलिब्रियम इस्टेब्लिश करना है। कोई भी एक्सट्रीम यहाँ पर एप्लीकेबल नहीं है। तो ये हो गया इंटीग्रल ह्यूमनिज्म कि हमें वननेस क्रिएट करना है, okay, unifying with the oneness, okay, ultimate truth के साथ अलाइन करना है। समझ में आ गई? तो ये स्लाइड बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। नेक्स्ट आ जाते हैं फर्दर। तो इंटीग्रल ह्यूमनिज्म का जो कॉन्सेप्ट है दीनदयाल उपाध्याय का, बेसिकली टू थीम्स के अराउंड रिवॉल्व करता है। वन, पहला मोरालिटी इन पॉलिटिक्स, ताकि हम पॉलिटिकल डिस्कोर्स में जो सो, जो, जो सोसाइटी में क्राइसिस आती है उसको अवॉइड कर सकें। एंड स्वदेशी मतलब small scale industrialisation in the economy, अगर हम इंडियन कंटेक्स्ट पे देखें तो। ओके, तो ये दो इम्पॉर्टेंट थीम हैं जो इंटीग्रल ह्यूमनिज्म के लिए आ, दी गई दीनदयाल उपाध्याय के अकॉर्डिंग। और इस तरीके से जो हारमोनी है ये बेसिस बेसिक थीम है इंटीग्रल ह्यूमनिज्म की, जो cultural national values and discipline को सबसे प्राथमिकता देते हैं या प्रायोरिटी दी जाती है। दूसरा इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है दीनदयाल उपाध्याय का धर्मा। ओके, तो दीनदयाल उपाध्याय ने प्रायोरिटी दी है धर्मा को। यहाँ पर डिफरेंस बताते हुए कहते हैं दीनदयाल उपाध्याय कि जो रिलीजन है ये सिस्टम ऑफ वर्शिप है और इस तरीके के बहुत सारे सिस्टम एग्जिस्ट करते हैं इस दुनिया में या इस लैंड में। और जो धर्मा है ये क्या है, इसका मतलब होता है good for everyone irrespective of the system of worship. मतलब किसी भी किसी भी सिस्टम ऑफ वर्शिप से पीपल बिलोंग करें, बट उसका अच्छा मतलब चाहना, good for everyone, common good को प्रमोट किया जाता है धर्मा के द्वारा। फर्दर इसे इन्होंने एक्सप्लेन किया है धर्मा को कि जो धर्मा है ये इटर्नल है एंड यूनिवर्सल है, irrespective of the worship of the system. मतलब कोई भी रिलीजन एग्जिस्ट करे, धर्मा क्या है, हर एक सोसाइटी uh, का या हर एक सिस्टम का, हर एक इंडिविजुअल का इटर्नल एंड यूनिवर्सल प्रिंसिपल है। जो धर्मा है it concern with the all aspect of the life, moral values, ethical और राइट, इकोनॉमिक, हर उस पर लागू होता है। एंड जो धर्मा है this is more related to the morality. Okay, किससे रिलेटेड है, मोरालिटी से। ये रिलीजन से बहुत डिफरेंट है। ओके, रिलीजन क्या है, एक तरीके का सिस्टम ऑफ वर्शिप है, जबकि धर्मा क्या है, it is concern to the morality and dharma is above the religion इस तरीके से। And society can live without, society can not Society can not live without dharma but can live with without religion. यहाँ पे नॉट लगा लेना कि society can not live without dharma but religion के बिना रह सकती है कोई भी सोसाइटी, लेकिन धर्म के बिना नहीं रह सकती है, ये ध्यान रखना है। सो फर्दर दीनदयाल उपाध्याय कहते हैं कि जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है, जन राज्य है, इसके रूट्स किस पे होना चाहिए? धर्मा में, धर्म राज्य पे। तो यही था पॉलिटिकल आइडियोलॉजी दीनदयाल उपाध्याय की। एंड आई होप कि इतना जो आज का ये सेशन है आपको इस पर आंसर लिखने के लिए हेल्प करेगा। सो प्लीज़ सब्सक्राइब करना, लाइक करना एंड कमेंट करना, एंड प्लीज़ चैनल को दूसरों के साथ ज़रूर शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ, जिससे कि हम अपने इस इनिशिएटिव या चैनल को और ग्रो कर सकें। Thanks for all the love and support. See you in the next video.